आप देख रहे हैं दखल NEWS.
नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल NEWS। आज दखल NEWS की चर्चा में हमारे साथ रीवा के युवा प्रत्याशी कांग्रेस से दीपक सिंह। दीपक जी, आपका स्वागत है। दीपक जी, रीवा से हैं आप और कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, क्या है आपकी टिकट को लेकर प्लानिंग, क्या चल रही है?
अभी तक जहाँ तक मेरे को नॉलेज है, तीसरे नंबर पे मेरा नाम है पैनल पर।
जी, जी,
और जिस तरह से राहुल गांधी जी ने एक भरोसा दिलाया रीवा के आकर कि जो भी अभी बीजेपी पार्टी छोड़कर कांग्रेस पार्टी में ज्वाइन किए हैं तो उनको अभी इतना जल्दी टिकट नहीं दिया जाएगा।
जी, जी,
उनका कहने का सीधा मतलब था कि पैरासूट से जो उतर कर अभी आए हैं तो कांग्रेस पार्टी इतना जल्दी उन पर विश्वास ना करके जमीनी कार्यकर्ताओं को टिकट देगी।
जी,
तो जिस तरह मैंने काम किया हूँ विगत 2014 से लगातार मैं हर दिन कांग्रेस पार्टी के लिए दिया हूँ और विगत तीन महीने से मैंने एक जन जागरूकता अभियान चलाया जिसमें मैंने लगभग 50 से 60 यानी जो कि शहर के 45 वार्डों से लेकर 20 ग्राम पंचायतों से गया है रीवा के अंदर।
जी, जी, जी।
तो ऐसा लगता है कि टिकट मिलने के चांसेस हैं।
आप जैसा बता रहे हो कि तीसरे नंबर पे आपका नाम चल रहा है, उस तीसरे नंबर से नंबर वन पर आने के लिए आपकी क्या प्लानिंग चल रही है, आपकी क्या चर्चा हुई राहुल गांधी से? और जैसा आप बता रहे हो कि राहुल जी ने आपको आश्वासन दिया है कि जो पैराशूट से उतरे हैं उनको फिलहाल जगह यहाँ नहीं है, लेकिन बीजेपी इस पैटर्न पे काम करती है कि कितना भी गंदा आदमी हो, बीजेपी की गंगा में आकर शुद्ध हो जाता है और उसको तत्काल टिकट मिल जाता है, चाहे उसके कितने भी सालों पुराने कार्यकर्ता हो। कांग्रेस की क्या प्लानिंग है इसमें?
कांग्रेस की प्लानिंग बिल्कुल साफ है। वो तो जब ताला खुलेगा, क्योंकि हर जगह से कांग्रेस पार्टी ये देख रही है जहाँ से जो कैंडिडेट विजयी हो सके, क्योंकि यहाँ पे सवाल ये है कि सरकार बनाना है और आगे 2019 का इलेक्शन लगा हुआ है और मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहाँ से 230 विधायक चुन के भोपाल पे आते हैं और क्या कहते हैं लगभग 40 MP दिल्ली पे जाते हैं।
बिल्कुल,
तो एक बड़ा टास्क है राहुल गांधी जी के ऊपर भी टिकट को लेकर।
हम्म हम्म
उनकी जो मंशा है, जैसे मेरी बातचीत हुई, मेरी 10 मिनट करीब बातचीत हुई है रीवा के राजनिवास सर्किट हाउस पे, तो उनको मैंने तो एक चीज यही बोली कि there are many investor who really want to invest over the Rewa from the London because I I am having those kind of relation and terms from there.
जी, hmm Hmm
So they really wanted to invest, but if you going to give the ticket like person like us, you know me. So as he believe on myself whatever I've said to him. So let's see what goes, you know, क्या होता है ये तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा। पर मैं तो ये मानता हूँ कि राजनीति को एक व्यापार के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। मेरे मेरा इस कांग्रेस परिवार से जुड़ना, राजनीति में आना, कहीं ना कहीं तीन लाख की जॉब मैं यूके लंदन के अंदर किया करता था, उसको छोड़कर यदि आज मैं यहाँ पर हूँ तो रियल में I really wanted to do something for the people.
Deepak, हमने अभी अभी कुछ समय में देखा है कि युवाओं का रुझान पहले राजनीति से बहुत टूट चुका था, लेकिन अभी बढ़ रहा है युवाओं का रुझान। और जैसा कि आप लंदन से पढ़ाई, अपने एजुकेशन पूरी की है, एक जॉब छोड़ के आए हैं, क्या ड्रीम है आपको राजनीति के हालात, जबकि आपको मालूम है कि बहुत खराब है भारत देश में, उसका स्तर कैसे बढ़ाएँगे और रीवा के हालात और ज्यादा बदतर हैं, तो उसके लिए क्या प्लानिंग है आपकी?
जब मेरा फर्स्ट इंटरव्यू हुआ था तो दैनिक जागरण के पत्रकार महोदय ने हमसे यही चीज क्वेश्चन किया था कि राजनीति में बहुत प्रदूषित वातावरण है, एक दलदल जैसा माहौल है और इसमें आना कूदना एक बड़ा टास्क है, अपने अपने बड़ी हिम्मत का काम है।
बिल्कुल बिल्कुल, कीचड़ में पत्थर गिरता है तो की, कुछ छींटें अपने ऊपर भी आती हैं।
हाँ हाँ। तो मैंने मेरा जवाब यही था कि somebody must have to come to clean this garbage. इस कचड़े को साफ करने के लिए कहीं ना कहीं युवा को, पढ़े लिखे लोगों को राजनीति में उतरना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग पीछे बैठ के बातें तो करते हैं, जो युवा हो गए, चाहे कोई भी, मैं एक कंट्री के एक सिटीजन्स की बात करता हूँ कि एक आम नागरिक की बात करता हूँ कि पीछे बैठ के बातें करना तो बहुत आसान होता है, पर कंट्री के लिए कुछ करने का यदि जज्बा हो तो ऐसे लोगों को मैं ये चाहता हूँ कि वो पीछे बैठ के ना, यदि पढ़े लिखे हैं, कंट्री के लिए कुछ कर सकते हैं तो कंट्री के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं ये मानता हूँ कि आने वाला समय जिस तरह से युवाओं का एक तरफ से रुझान बढ़ रहा है राजनीति के प्रति, आने वाला समय भारत देश के लिए काफी अच्छा होने वाला है।
हम्म हम्म हम्म। 2010 से आप राजनीति में उतर चुके हैं, आप कहीं पे अनकंफर्ट फील करते हो उस वक्त जब बुजुर्ग अपना पोजीशन नहीं छोड़ते, रिटायरमेंट नहीं लेते लोग, तो युवाओं को जगह कैसे मिलेगी? अभी आपकी पार्टी में भी है, रिटायरमेंट का समय नहीं आता और युवा में ललक आ चुकी है राजनीति में आकर कुछ करने की, उस जगह पे आपको क्या दिक्कतें आती हैं?
नहीं, मेरे को लगता है कि राजनीति कोई नौकरी नहीं है, इसमें कोई रिटायरमेंट की एज होती नहीं है और ना है।
नहीं, अगर बुजुर्ग स्थान नहीं छोड़ेंगे, जगहें नहीं खाली करेंगे, तो युवाओं को कैसे टिकट मिलेंगे, वो कैसे आगे बढ़ेंगे?
ये उन बुजुर्गों को सोचना चाहिए कि उनको मार्गदर्शन के रूप में काम करना चाहिए। मैं ये मानता हूँ कि पार्टी के अंदर उन्हें बने रह के बच्चों को मार्गदर्शन देने का काम करना जो एक माता पिता का काम होता है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो धीरे धीरे ये सोच जो है चेंज हो रही है, जहां तक मेरा नजरिया मैं देख रहा हूँ। हाँ ठीक है, उसको नेपोटिज्म का शब्द दे दें, भाई भतीजा बात का, कि वो अपने बच्चे को आगे बढ़ाएं या किसी को आगे बढ़ाएं।
बिल्कुल।
बट धीरे धीरे ये सोच परिवर्तित हो रही है और युवाओं को चांस मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि वो जगह नहीं छोड़ रहे हैं। और आने वाला समय ऐसा आने वाला है क्योंकि कहते हैं युवा जिधर चलता है उधर ही आधी चलती है। युवा शब्द का उल्टा होता है वायु, और वायु जब तक धीरे धीरे चलती है तो सब कुछ ठीक लगता है, पर जब वो वायु तेज चलने लगती है तो आधी का रूप ले लेती, विकराल रूप ले लेती है। फ्रांस के या इटली के जहां तक मेरे को ध्यान में है, 45 years old has become a prime minister, 45 साल की उम्र में। इवन कनाडियन प्राइम मिनिस्टर को देख लीजिए। तो मैं तो ये मानता हूं मार्गदर्शन ठीक है, आपके पास तजुर्बा है, पर जरूरी नहीं कि आपके पास उतना टैलेंट हो जो 25 साल के बच्चे के अंदर टैलेंट हो, क्योंकि टैलेंट उम्र के हिसाब से, एक्सपीरियंस उम्र के हिसाब से मैं कहता हूं कि अनुभव आता है, पर जो टैलेंट है वो कभी भी, हाँ, वो उम्र नहीं देखता।
बिल्कुल। वो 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 उम्र नहीं देखता।
तो हमारा जो काम होना चाहिए कंट्री के as per as concern about the country progress, कि कंट्री के प्रोग्रेस कैसी हो, तो हमको टैलेंट को ढूंढ ढूंढ के ऊपर लाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और इसका काम पत्रकारिता से जो जुड़े व्यक्ति हैं, आप जैसे लोगों को ये ढूंढना चाहिए, रिसर्च करना चाहिए कि किस व्यक्ति में है, क्योंकि आप भी कहीं ना कहीं तीसरा स्तंभ हैं इस भारत देश के। तो ऐसे लोगों को ढूंढ के लाइए तो एक एक अच्छा सा माहौल कंट्री के अंदर निर्मित। और
दीपक, आपकी पार्टी का जो एक चेहरा है राहुल गांधी, युवा नेता हैं, उन पे अधिकतर इल्जाम लगते रहते हैं, परिवार उनका विदेशी है और पप्पू हैं, तो वो इल्जाम आप कैसे पार्टी में आए हो साफ?
जी। यस,
राहुल गांधी जी ने काफी मेहनत की है उस पर और का, काफी हद तक उस टैग को अपने लेवल को अपने ऊपर से हटाया है, काफी मेहनत की है, आप उनका सहयोग कैसे करेंगे?
हम्म बरोबर, हम्म हम्म। मैं तो ये मानता हूं कि कांग्रेस पार्टी को एक सूत्र में यदि बांधे रखना है तो राहुल गांधी यदि राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हैं तो वो सबकी सहमत से बने, इसमें कोई भी डिस्प्यूट नहीं है आज की डेट में।
बिल्कुल।
या कमलनाथ जी की बात कर लीजिए, या सिंधिया जी की बात कर लीजिए, या अशोक गहलोत साहब की बात कर लीजिए, सचिन पायलट साहब की बात कर लीजिए, यानी कोई इसमें डिस्प्यूट है ही नहीं है कि वो अध्यक्ष सभी लोगों ने सही तरीके से उनको स्वीकार किया है। ठीक है, रही बात कंट्री की, जो बात है कि जहां तक आपने कहा पप्पू जैसे हास्य शब्दों का प्रयोग किया जाता है और वो टैग था और धीरे धीरे हट भी रहा है। मैं तो ये मानता हूं कि ठीक है, उनको जिन परिस्थितियों में राजनीति में आना पड़ा, ऐसी परिस्थिति किसी के साथ हो ना, वो राजनीति में नहीं आना चाहते थे।
हम्म बिल्कुल।
उनका पहला यदि इंटरव्यू या पहली बार जब उन्होंने बात की थी पत्रकारों के बीच में, तो उनका ये मंशा थे, उन्होंने कहा था कि मैं राजनीति में नहीं आना चाहता, पर सम सर्कमस्टेंसेस जो फैमिली के थे उनको राजनीति में आने में मजबूर होना पड़ा।
हम्म बिल्कुल।
ठीक है ना। तो मैं तो ये मानता हूं कि जो हास्य शब्दों का प्रयोग किया जाए, जिस सर्कमस्टेंसेस में वो आए, उनके पिता खत्म हो गए, हमें तो उनके प्रति कहीं ना कहीं सद्भावना होनी चाहिए, कहीं ना कहीं दिल में मर्सी होनी चाहिए यदि आप इंसान हैं।
और ठीक है, समय के साथ जैसे मैंने कहा ना कि एक्सपीरियंस, टैलेंट तो है, टैलेंट में कमी नहीं है, इसीलिए हमने स्वीकार किया, कांग्रेस पार्टी के हर नेताओं ने स्वीकार किया उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में।
बिल्कुल बिल्कुल।
अनुभव की कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत कमी हो सकती है क्योंकि उम्र अभी वो अनुभव की नहीं है। तो आने वाला समय, और जैसा आपने खुद ही अपने मुँह से कहा कि धीरे धीरे उन्होंने इस टैग को खत्म किया है और कंट्री के लोग भी इस मानने को तैयार हैं कि अब वो एक मेच्योर लीडर बन चुके हैं और आने वाला समय कांग्रेस पार्टी के लिए काफी अच्छा होने वाला है।
दीपक, एक सवाल आपसे करना चाहूँगी। रीवा का जो स्तर है, पंद्रह साल से राजेंद्र शुक्ल जी वहाँ पर मंत्री हैं, विधायक का चुनाव लड़ते आए हैं, आप वहाँ आ जाते हैं उनके स्थान पे, तो रीवा के लिए क्या करेंगे?
हम्म, हम्म। मैं तो जहाँ तक रीवा को देख पा रहा हूँ, रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है, ठीक है ना, बेरोजगारी सबसे ज्यादा रीवा में है। मध्य प्रदेश के अंदर देखते हैं तो हमारी जो रेवांचल ट्रेन चलती है रीवा टू भोपाल, वो रीवा से ही फुल हो जाती है।
बिल्कुल।
अच्छी बड़ी ट्रेन है और रीवा से ही फुल हो जाती है।
हम्म हम्म।
इससे आप कल्पना कर सकती हैं कि रीवा में यदि इतना रोजगार होता तो वो ट्रेन डेली फुल होकर भोपाल नहीं आती। इस बात को समझिए, यानी कहीं ना कहीं लोगों को पलायन होना पड़ रहा है। कोई गुजरात जा रहा है, कोई यूपी जा रहा है, कोई भी, यानी कहीं ना कहीं दूसरे जगह जहाँ रोजगार के अवसर है वहाँ पे लोग जा रहे हैं।
दीपक, हम आपसे बात करेंगे, समय हो चुका है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद रीवा का उद्धार कैसे करेंगे दीपक, इस मुद्दे पे बात करेंगे।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। दीपक, हमारी बात हो रही थी रीवा का कैसे उद्धार करेंगे आप। राजेंद्र शुक्ल की पंद्रह सालों से वहाँ जड़ें जमी हुई है, उनको उखाड़ फेंकने की क्या प्लानिंग है?
हम्म। मेरी जो प्लानिंग है जमीनी रूप से है, क्योंकि मैं एक जमीनी कार्यकर्ता हूँ कांग्रेस पार्टी का, ठीक है।
बिल्कुल।
मैंने जन जागरूकता के माध्यम से कई समस्याओं को कलेक्ट किया है, ठीक है ना।
जी।
मेरा जो मानना है, जो मेरा खुद का मैनिफेस्टो रहेगा, मेरा खुद का कॉल सेंटर रहेगा, जिसमें से यानी ये मैनिफेस्टो लेके हम लोग जाएँगे, जनता के बीच में जाने वाले हैं, जिसमें से मैं 24 घंटे के अंदर जो भी समस्या यदि किसी के हक अधिकार और शासन प्रशासन के इर्द गिर्द आती है, 24 घंटे के अंदर उस समस्याओं को सोल्यूशन किया जाएगा।
जी।
उसके बाद सेकंड सेकंड थिंग्स, मेरा जो दूसरी चीज है शिक्षा का स्तर सुधारने का, क्योंकि किसी कंट्री, जिले और किसी भी प्रदेश या देश का भला हो सकता है तो शिक्षा से हो सकता है, जाति, धर्म और इन सब चीजों से जो बीजेपी के रहता है उससे नहीं हो सकता है।
हम्म हम्म
तो शिक्षा में मैं ये मानता हूँ कि यदि सरकारी स्कूलों का स्तर प्राइवेट स्तर के तर्ज पर बराबरी पे ला दिया जाए, जहाँ पे कलेक्टर का भी बच्चा पढ़े और क्या कहते हैं गरीब का भी बच्चा पढ़े, तो मैं ये मानता हूँ कि गरीब का बच्चा जिसको निवाले की कीमत पता है, जिसको पता है कि उस निवाले की क्या कीमत होती है, भूख की क्या कीमत होती है, तो मैं ये मानता हूँ कि वो कलेक्टर के बच्चे को डिफीट करके आगे निकल जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और उसी दिन से ये मान के चलिए कि कंट्री का विकास होना स्टार्ट हो जाएगा। किसी देश का विकास है और किसी जिले का विकास तभी से स्टार्ट होने लगेगा। और जो बात आरक्षण की आती है, इन सब चीजों पे धीरे धीरे ये बातें खत्म होने लगेंगी, जो कि एक सपना भीमराव अंबेडकर जी का भी था कि 10 साल या 20 साल के बाद ये आरक्षण की बातें ही खत्म हो जाए। पर आज भी कंट्री उसी मुद्दे पे कंट्रोवर्सी दिन भर चलती रहती है, जिस जो बेसलेस है, उसका कोई मतलब नहीं है मेरे हिसाब से। आर्थिक आधार पर आरक्षण हो, ये कांग्रेस पार्टी भी चाहती है और इंजीनियर दीपक सिंह भी चाहता है। तीसरी चीज जो लास्ट चीज है, रोजगार, जो सबसे बड़ा वो चीज है। जैसा मैंने कि राहुल गांधी से मेरी चर्चा हुई है, तीन से चार यूनिट यदि मैं आता हूँ रीवा के अंदर तो तीन से चार यूनिट मैं बाहर से लगवाऊँगा, जिसमें 80 प्रतिशत रीवा के लोकल लोगों को जॉब मिलेगी।
हम्म।
ये मेरी गारंटी की बात है, ना कि मंत्री जी की तरह कि सोलर पावर प्लांट बताते हैं कि एशिया का सबसे बड़ा प्लांट है और एक भी जॉब, जितनी जन जागरूकता के माध्यम से मैंने पाँच हजार लोगों को जोड़ा, पर मैं ये देखा हूँ किसी भी व्यक्ति ने हाथ खड़ा करके ये नहीं बोला कि मुझे सोलर पावर प्लांट में जॉब मिली।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह के मुद्दे के साथ मैं जा रहा हूँ।
हम्म। बात आपने रोजगार की की, शिक्षा की की, और जो रीवा का इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, सड़कें हैं और भी चीजें हैं, वो आप कैसे प्लान किए हैं उनके लिए?
और मैं तो ये मानता हूँ कि यदि कोई बाहर की कंपनी, तीन चार कंपनियाँ बढ़िया आ जाएँगी तो रीवा में एयरपोर्ट भी आ जाएगा और क्या कहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर भी रीवा का सुधरेगा, क्योंकि मनी सर्कुलेशन बढ़ेगा, है ना, रेवेन्यू बढ़ेगा रीवा का, व्यापार बढ़ेंगे, धंधे बढ़ेंगे, है ना, हर धंधे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इससे क्या होगा कि इसी से तो विकास हो सकता है। और आज की जो हालत है मध्य प्रदेश सरकार की, एक लाख सत्तर हजार करोड़ रुपए का कर्जा मध्य प्रदेश सरकार के ऊपर हो गया, जैसा आपको पता ही होगा, जिससे तीस हजार रुपए का कर्जा प्रति व्यक्ति के ऊपर पूरे मध्य प्रदेश के अंदर हो रखा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं तो उम्मीद सरकार से तो कर ही नहीं सकता हूँ कि सरकार किसी तरह की हेल्प, क्योंकि सरकार के पास इन्होंने पंद्रह सालों में सरकार को बिल्कुल नीचे डीप डाउन पे ला दिया है। आज सरकार के पास कुछ है ही नहीं, अपना तो कुछ है ही नहीं है, सिर्फ घोषणाएँ हैं, उसके अलावा तो कुछ है ही नहीं है जो उन्होंने किया है। तो मैं तो बाहर का पैसा लेके अपने लोगों को रोजगार देना है और इस तरह का काम करने की मेरी प्लानिंग है।
दीपक, बात टिकट की अगर अपन करें, टिकट आपको मिल जाता है, आपको जैसी उम्मीद भी है और राहुल जी का सहयोग भी आपको लगता है कि मिलेगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद आप जो आपकी पार्टी में बैठे बड़े नेता हैं, चाहे वो सिंधिया जी की बात की जाए, कमलनाथ की बात की जाए, दिग्विजय सिंह की बात की जाए, दिग्विजय सिंह को दरकिनार कर दिया गया है, उन वो एक किनारे दिखाई देते हैं।
हम्म।
अब हम सिर्फ कमलनाथ और सिंधिया की अगर बात करें तो उनको दिल्ली का नेता कह दिया जाता है, कहा जाता है कि अगर ये लोग आ गए तो इन तक आम आदमियों की अप्रोच नहीं हो पाएगी, इनसे मिलने के लिए लोगों को तरसना पड़ेगा।
हम्म।
वो तोहमत जो आपकी पार्टी पे है उसका खामियाजा कहीं ना कहीं आपको भुगतना पड़ता है।
हम्म। नहीं, मैं ये नहीं मानता हूँ कि दिग्विजय सिंह को स्क्रीनिंग कमेटी में अभी लिया गया है, ठीक है, उनकी भी बात सुनी जा रही है टिकट को लेकर। सिंधिया जी भी स्क्रीनिंग कमेटी, कमलनाथ जी तो खुद अध्यक्ष ही है, ठीक है। यदि विकास कहीं पे देखना है तो आप छिंदवाड़ा चले जाइए, जहाँ से नौ बार के सांसद हमारे कमलनाथ प्रदेश अध्यक्ष, ठीक है। और कमलनाथ जी से आप मिली भी होंगी तो बहुत ही डीप डाउन और दिल के काफी साफ सुथरे और जो निकलता है सही निकलता है, कभी गलत बोलने की नहीं रहता। और सिंधिया जी अपने आप में एक स्टार है, ठीक। और सिंधिया जी की वो आज से नहीं है, वो राजनीतिक परिवार, वो राजनीतिक परिवार कब से है, ठीक है ना। देखिए, चाहे बीजेपी के आदमी हो चाहे कांग्रेस के आदमी हो, दिल्ली एक सेंट्रल है, राजनीतिक केंद्र है।
मेरा सवाल मध्य प्रदेश से जुड़ा हुआ था।
हाँ तो नहीं, मैं
दिल्ली सेंट्रल जरूर है, लेकिन मध्य प्रदेश से अगर जुड़े नहीं रहेंगे और यहाँ से वो दिल्ली पलायन करते रहेंगे तो वो मध्य प्रदेश के लोग कहाँ जाएँगे? और एक एक सवाल मेरा दीपक आपसे और है, ये तीन चेहरे हैं आपके पास, इन तीन चेहरों में आपको क्या लगता है कि पार्टी किसको आपका मुख्यमंत्री बना के बिठाएगी?
यदि हम्म, हम्म। पहले तो हमारा काम है कि सरकार स्थापित करना, इसीलिए राहुल गांधी ने किसी पे सेंट्रलाइज नहीं किया है कि ये चीफ मिनिस्टर के लिए टारगेट किए जाएँगे, ठीक है ना। अभी हमें सब समन्वय मिलके, सब कोई साथ मिलके हम काम कर रहे हैं। हमारा जो मेन एजेंडा है, बीजेपी को हटाना है, कांग्रेस को लाना है, ये हमारा मेन एजेंडा है। ये बातें आगे आने वाले टाइम में जब 11 दिसंबर 12 दिसंबर को रिजल्ट निकलेंगे, उसके बाद हम इस बारे में डिस्कशन करेंगे।
दीपक, मैं आपसे फिर पूछना चाहूँगी कि आप वहाँ स्थानीय विधायक बनते हैं तब आपके ऐसे कौन से खास पाँच मुद्दे रहेंगे जिससे आप अट्रैक्ट करेंगे लोगों को और जिनसे लोग आम जन को वहाँ सुविधाएँ प्राप्त होंगे?
जैसा कि मैंने फिर से वही बात रिपीट करने वाली बात हो गई, शिक्षा, चिकित्सा, दो चीजें, तीसरी चीजें रोजगार। इन तीन चीजों पे यदि डीप डाउन काम हो जाए। मेरा राजनीति में मैं जब आया हूं, रियल में आपको बताता हूं, कि राजनीति में जब मैं लंदन से 2014 में आया हूँ तो मैं बहुत जगह के दौरे किए। मेरे पापा बोल रहे थे कि जाओ, पढ़े तीन लाख की अच्छी खासी जॉब हुआ करती थी। तो मेरे पिताजी का चौंतीस साल का कैरियर रहा कांग्रेस पार्टी के साथ में, तो वो कभी नहीं चाहते थे कि मैं राजनीति में आऊँ या कि वो सोचे थे अपनी पर्सनल लाइफ जीऊँ। पर रियल में मैं जब क्षेत्रीय जगह पे गया और स्पेशली जब आदिवासी बस्तियों से लेकर गरीब बस्तियों पे गया तो मैंने वहां पे गरीबी देखी है। मैंने तो ये सोचा था कि जो इंडिया दिखाया जाता है टीवी में वो इंडिया है नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं।
तो रियल में मेरे आंखों से उस टाइम पे आंसू आ गए थे और then I decided कि I would not go over to London, I would work for my people and I would work over the Rewa. तब मैंने ये चीजें डिसाइड की और मैंने ये मानता हूं कि मैं विधायक बनूं ना बनूं, मेरे को टिकट मिले ना मिले, it's not a big thing. कोई पद और पावर की जरूरत नहीं होती है। यदि आपके अंदर काम करने का जज्बा है तो परिवर्तन आप ला सकते हो। मैंने मेरी कोशिश से वहां पे लक्ष्मणपुर ग्राम पंचायत लगती है, रियल 28 लोगों को 6 दिन के अंदर पीएम आवास योजना की पहली किस्त आ गई। एक जगह का ट्रांसफार्मर जला छह, छह घंटे के अंदर। एससी साहब को हमने फोन किया और क्या कहते हैं छह घंटे के अंदर ट्रांसफार्मर चेंज हो। तो मेरा कहने का मतलब मुद्दे मेरे क्लियर है कि गरीबी मेरे को हटाना है और जिस दिन हर समस्याओं से मेरा समस्या जो मैं मेरे जो प्लानिंग है कि हर जगह मैं समस्या बॉक्स रखूंगा हर पांच किलोमीटर के अंदर, और जब वो समस्या बॉक्स खाली हो जाएगा उस दिन मैं मानूंगा कि मैं मेरा जीवन सिद्ध हो गया है।
दीपक, आपकी आंखों से अगर हम देखें तो हमारा भारत कैसा होना चाहिए?
मेरा भारत स्वस्थ होना चाहिए और सबसे बड़ी बात हर एक आदमी शिक्षित होना चाहिए। जिस दिन शिक्षा अच्छी होगी, जैसे यहाँ पे शिवराज सिंह चौहान का पैटर्न है कि प्रमोट करना आठवीं तक, मैं नहीं मानता हूँ। यदि कोई डिजर्व करता है तब फर्स्ट से सेकंड पे जाइए, डिजर्व नहीं करता तो दो साल रिपीट करे, तीन साल रिपीट करे। और जो महात्मा गांधी का सपना हुआ करता था, बाबा अंबेडकर का सपना हुआ करता था, सरदार पटेल जी का सपना हुआ करता था, उस तरह का भारत हम लोग भी देखना चाहते हैं, आप भी देखना चाहते हैं। और इसके लिए मैं यही सबसे निवेदन है यूथ से, आप लोगों से, कि निष्पक्ष तरीके से पत्रकारिता की जाए, जिस तरह से कहीं ना कहीं बात पत्रकारिता पे भी आज आ रही है। तो आप पे पूरी दुनिया भरोसा करती है, पूरा देश भरोसा करता है, तो आपको ऐसी चीजें दिखानी पड़ेंगी जिससे लोगों को पता लगे कि है क्या चीजें। और जितना यूथ को आप लोग प्रमोट कर सकें, जब तक यूथ नहीं आएगा तब तक सिर्फ बातें ही रहेंगी।
बिल्कुल, हम पत्रकारिता में चौथा स्तंभ जो है वो यूथ को प्रमोट करता है। अगर पत्रकारिता में सच्चाई ना दिखाई जाए तो काफी कुछ लुट चुका होता है इस भारत देश में। खैर, ये हमारे साथ दीपक सिंह थे और ये कांग्रेस के युवा नेता जो अभी विधायक के टिकट के लिए पुरजोर तैयारी में लगे हुए हैं। चर्चा में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए दखल न्यूज, दखल आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।